hello everyone, आज मैं केक बनाऊंगी कुकर में, वो भी बिस्किट से, मार्बल केक। देखिए कितना ही फ्लफ़ी है और मॉइस्ट भी है, बहुत ही टेस्टी और स्पंजी बन गया था। आप भी बना के देखिएगा। चलिए देखते हैं क्या क्या लगता है सामान। इसके लिए मैं स्टील के डिब्बा में मैं बनाऊंगी। अगर केक टिन नहीं है तो आप स्टील के डिब्बा में भी बना सकते हैं। और मेज़रमेंट ये सब नहीं है, स्पून टी स्पून कप, तो उसका भी मेज़रमेंट मैं बताऊंगी। बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर दो पैकेट में पार्ले जी ली हूँ, एक पैकेट ओरियो बिस्किट ली हूँ। अब कुकर में बनाएंगे तो कुकर का ये सीटी और ये बिसल बोलते हैं ना, रबड़ निकाल देंगे। ये आयल लिए हैं और ये नमक है। इस नमक में पहले मैं बना चुकी हूँ। अगर आपके पास ये मेज़रमेंट का नहीं है तो आप स्टील वाले चम्मच से भी नाप सकते हैं। एक ये पूरा भर के स्टील वाला चम्मच एकदम पूरा भर के लेंगे तो टेबल स्पून हो जाएगा। थोड़ा सा डाउन लेंगे, उससे भर के नहीं लेंगे, डाउन लेंगे तो एक टीस्पून हो जाएगा। अगर तो आपके पास एक कप नहीं है तो आप कोई कटोरी बर्तन सेट कर लीजिए। और एल्युमिनियम का कुकर नहीं है तो इस वाले कुकर में भी बना सकते हैं। अब मैं इसी कुकर में नमक डाल के और इसका भी लीड और सीटी निकाल दी हूँ। इसको अगर नहीं लगाना है, मेरे पास ग्लास का है तो मैं ग्लास का लगाऊंगी। और ग्लास का लगा के दस मिनट के लिए मैं रख दूँगी। सिम एकदम कम आंच पर रख दी। अब मेरा कुकर गर्म हो रहा है। अब इधर मैं बिस्किट खोल के तोड़ूंगी। और एक कप का मेज़रमेंट मैं बता रही थी कि कप में अगर आपके पास कप नहीं है तो कोई भी बर्तन जो है जिसमें 240 ग्राम या 250 ग्राम आता है सामान, तो उसको आप ले सकते हैं। ये नहीं रॉ रॉ मटेरियल नहीं कि उतना आता है, जो पाउडर आता है वो पाउडर फॉर्म में जो चीज़ रहता है वो। और बिस्किट भी हम पूरा नहीं लेंगे पार्ले जी, क्योंकि मुझे थोड़ा फ्लैट और छोटा बनाना है। और इसको मैं अच्छी तरह से तोड़ लूँगी बिस्किट को। तोड़ के फिर मैं मिक्सी में डाल के अच्छी तरह से मिक्सी जार में डाल के पीस लूँगी, ताकि चंक्स न रहें इसमें। चंक्स रहेंगे तो अच्छा नहीं बनेगा। अगर चंक्स हैं तो अपने हाथों से भी तोड़ सकते हैं आप, तोड़ देंगे तो वो हो जाएगा। अब इसमें ओरियो बिस्किट भी हम पूरा पैकेट नहीं लेंगे, हाफ पैकेट लेंगे। अगर इसे क्रीम वाला है तो इसका क्रीम निकाल देंगे, बिना क्रीम का ही हम इसको पीसेंगे। ईजिली निकल जाता है ये चम्मच से निकाल के। अब इसमें मैं हाफ पैकेट ली हूँ ओरियो बिस्किट भी, इसको भी मैं अच्छी तरह से पीस लूँगी। अब भी देखिए इसमें भी अगर चंक्स हैं तो हाथों से दबा के है तोड़ सकते हैं, या तो छलनी से छान लीजिए, वो भी निकल जाते हैं। और अब दोनों ले लिए हैं। अब हम केक टिन रेडी कर लेंगे। स्टील के डिब्बा में मैं बना रही हूँ। अब इसमें अच्छी तरह से हम तेल लगा देंगे, रिफाइन ऑयल है।
अच्छी तरह से हम इसमें लगा देंगे। अब मैदा लेकर मैदा इसमें थोड़ा सा डाल के इस तरह से हम चारों तरफ घुमा के अच्छी तरह से हम कोट कर लेंगे मैदा का, और जो बाकी बचा रहेगा उसको हम उल्टा करके निकाल देंगे। और अच्छी तरह से ये केक टिन तैयार हो जाता है। आपके पास केक टिन नहीं है तो आप स्टील के डिब्बा में भी बना सकते हैं। देखिए मेरा स्टील का डिब्बा है। अब ये मेजरमेंट कप तो ज़रूरी है, उसी हिसाब से तो बेकिंग पाउडर बेकिंग पाउडर डालेंगे, सोडा डालेंगे। अब एक कप हम लेंगे क्योंकि हमको छोटा बनाना है, वो बड़ा बनाना है, तो उस हिसाब से सामान कम ज़्यादा कर भी सकते हैं। अब इतना बच गया है, मतलब हाफ कप का एक पैकेट में एक कप हो जाता है पाउडर। अब इसको हम ले लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा मीठा बनाएंगे तो हम दो एक चम्मच भर के और ये दूसरा चम्मच भर के इसमें चीनी डालेंगे। अब हम बता रहे हैं, देखिए ये टीस्पून हो गया पूरा भर के ऐसे। अभी हम बेकिंग पाउडर डाल रहे हैं। बेकिंग पाउडर को हम एकदम डाउन कर देंगे, एक टीस्पून बना के डालेंगे, एकदम ऊपर तक नहीं भरे रहेंगे, एकदम उसको डाउन कर देंगे। अब उसका ही ऐसे करके इसे हाफ हाफ टी स्पून हम इसमें बेकिंग सोडा डाल देंगे। अब इसको अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। इतना बच गया है। अब एक कप ये था बिस्किट का पाउडर, तो एक कप ही लगेगा, दूध भी एक कप ही लगेगा। हो सकता है एक आध चम्मच कम ज़्यादा भी लग सकता है। अब इसको हम पाउडर को अच्छी तरह से हम चीनी और बेकिंग सोडा मिला लिए थे। अब हम दूध डाल के अच्छी तरह से ऐसे चारों तरफ घुमाएंगे, फिर बीच से ऐसे कट एंड फोल्ड इसको बोलते हैं। अभी गाढ़ा है, देखिए आधा कप डाले थे। अभी हम दूध और डालेंगे इसमें और इसकी कंसिस्टेंसी ठीक कर लेंगे। अब भी गाढ़ा है, मतलब इस ये इस बिस्किट में थोड़ा दो चम्मच ज़्यादा दूध लगा था, एक कप से ज़्यादा लगा था दूध, एक चम्मच। ऐसे थोड़ा डाल डाल के ऐसे ही, अगर ज़्यादा डाल देंगे तो एकदम रनिंग हो जाएगा। देखिए अभी तो टाइट ही गिर रहा है, अभी और दूध डालना पड़ेगा। ऐसे थोड़ा थोड़ा दूध डाल के अच्छी तरह से हम इसको रनिंग बना लेंगे। फिर भी मेरा रनिंग नहीं हुआ, अब मेरे पास ठंडा दूध नहीं है, अब मैं नहीं डालूँगी। अब जैसे बनेगा वैसे बनेगा, लेकिन इससे थोड़ा सा और पतला होना चाहिए।
देखिए, अगर विनेगर डालने पर सेट हो जाएगा तो हो जाएगा, नहीं तो फिर ऐसे ही बनाएँगे। आप लोग बनाइएगा तो थोड़ा सा और रनिंग कर लीजिएगा, रिबन की तरह से गिरना चाहिए। अब इसमें मैं आधा आधा कर ली हूँ। इसमें मैं ये डार्क बिस्किट का पाउडर मिलाऊँगी, ओरियो जो मैं पीस के रखी थी, ओरियो बिस्किट को। अब इसको मिला के ऐसे कट फोल्ड इसको भी मैं मिला लूँगी। इसमें मैं एक टी, एक टेबल स्पून में तेल भी डाली हूँ। तेल डालने तेल डालते समय नहीं दिखा पाई। अब मैं इसमें विनेगर नहीं डाली थी, इसलिए दोनों में बराबर बराबर है तो दोनों में आधा आधा टेबल स्पून ली थी तो आधा टेबल स्पून इसमें, आधा टेबल स्पून इसमें डाली हूँ। दोनों को मिला लूँ। अब इसको भी मैं मिला लूँगी, क्योंकि मैं विनेगर उसी में डाल के फिर इसमें डालना चाहिए था। मैं तब अलग अलग कर ली, तभी हमको डालना हुआ। अब देखिए, अब भी गाढ़ा है, ऐसे डालने पर फैलना चाहिए, इस तरह से डालने पर फैलना चाहिए। देखिए, फैल नहीं रहा है, स्लो फैल रहा है, तुरंत फैलना चाहिए। अब एक चम्मच ये डालेंगे, एक चम्मच डार्क वाला डालेंगे, एक चम्मच ये पार्ले वाला। अब टूथपिक लेके जो भी डिज़ाइन बनाना है, जैसे बनाना है वो डिज़ाइन बनाएंगे, वो डिज़ाइन आपका बन जाएगा। अब कुकर भी मेरा गर्म हो गया है, अब हम उसमें इसको रख देंगे। रख के टेढ़ा मेढ़ा ना रहे, अपना अच्छी तरह से ढक दे। अगर कहीं से स्टीम निकल रहा है तो इसके ऊपर कोई भारी बर्तन रख देंगे तो नहीं निकलेगा। अभी हम 25 मिनट में चेक किए हैं, 25 मिनट में ही ये केक मेरा पक गया है। टूथपिक डाल के देखें, टूथपिक एकदम सूखा निकला है, कोई भी लिक्विड नहीं निकला है। अभी गर्म ही बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मैं गर्म ही पलटती हूँ। ये गर्म ही मैं पलट दी, देखिए इसे निकल गया, ईजिली निकल जाता है बिना बटर पेपर का। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए। एक बार बनाइए उसके बाद कमेंट कीजिए। बहुत ही अच्छा सॉफ्ट और फ्लफी बन गया। देखिए खुशबू बहुत घर भर बहुत अच्छी आ रही है। अभी मैं बहुत ही गर्म है, आप लोग थोड़ा सा रेस्ट करके वो काटेंगे ना तो आपका अच्छा सेट होके निकलेगा। मुझे तो बर्दाश्त नहीं होता, मैं तुरंत काटती हूँ, क्योंकि महक रहा है तो खाने का मन कर रहा है ना, काट कूट लूँगी, खा लूँगी। अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you for watching.